आजम खान को परिवास समित रामपुर जेल से सीतापुर जेल में शिफ्ट किया गया इजरान उन्हें जेल में भी घर से लाए गए दो बैग, एक ट्रॉली बैग भी जा गया साथी उनके लिए घर से कंबल भी मंगाया गया पस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से गाड़ी से उनका समान उतारा जारा है और जेल के अंदर पहुचाया जारा है पहुचाया जारा है तो जेल में आज़म खान को और उनके परिवार को शिफ्ट किया गया है रामपूर जेल से सीतापूर जेल में तो जेल में भी उनका समान जो है वो पहुचाया गया ये बैग आप देख सकते हैं तो आज़म खान के परिवार को रामपूर जेल से सीतापूर जेल में शिफ्ट किया गया है और इस दुनान उन्हें जेल में भी घर से लाई गई दो बैग और एक ट्रॉली बैग भीजा गया तो जेल के अंदर भी घर से मंगाया गया बोरिया बिस्तर साथ ने देख सकते हैं तस्वीरे जो कामरे में कैद हुई हैं इस दुरान उन्हें चेल में भी घर से लाए गए दो बैग, एक ट्रॉली बैग जो है भीजा गया है, साथ ही उनके लिए घर से कंभल भी मंगवाया गया, तस्वीरों में भी आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि किस तरह से गाड़ी से उनका समान उधारा जा रहा है सीतापूर से राजकुमार दिक्षित हमासा जोट चकी हैं जावा जानकारी के साथ, राजकुमार जो तस्वीरे सामने आई हैं, इसमें दिख रहा है कि आजम का बोरिया अबिस्तास साप में है बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, जैसे ही आदम खान जेल के अंदर गए हैं, उसके चंद ही मिंटों के बाद में पीछे जिपसी आई, जिपसी में एक ब्रिपकेस लगा हुआ था, रजाईल लदी हुई थी, ये सभी सारा सामान जेल के अंदर पहुचा दिया गया है आदम खान जेल के वी आईपी बेवस्ता की भी सुविदा हो सकता है, सूत बता रहे हैं जेल में हो शुक्री आपका राज कुमार ये जानकारी देने के लिए